2 साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं। अब है आपकी बारी। उत्तर प्रदेश में नए आंदोलन की तैयारी। आपका कैपिटल टीवी अब और स्पेशल और फ्रेश। Capital TV.
नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और आपके साथ में फरहा सिद्दीकी। उत्तर प्रदेश में धर्मांतरण का गंदा खेल खेलने वाले मौलानाओं की एक एक कर काली करतूतें सामने आ रही हैं, लेकिन अब जो खुलासा हुआ है वो बेहद चौंकाने वाला है। दरअसल इन मौलानाओं के इस जाल में गरीबों, मुक बधिरों से लेकर डॉक्टर, इंजीनियर और PhD holder तक फंस चुके हैं। आखिर कैसे लोगों के धर्म की बलि चढ़ाते थे ये मौलाना, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में।
यूपी में धर्मांतरण का धंधा करने वाले दोनों मौलानाओं से यूपी एटीएस ने पूछताछ शुरू कर दी है। तो दूसरी तरफ बीते 1.5 साल में IDC में हुए धर्मांतरण का ब्यौरा भी सामने आ गया है। 7 दिन के रिमांड पर लिए गए इस्लामिक दावा सेंटर से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद उमर गौतम और मुफ्ती जहांगीर कासमी द्वारा बीते 1.5 साल में करवाए गए धर्मांतरण के 81 पन्ने का वितरण सामने आया है, जिसमें पता चला है कि कहां-कहां कितने लोगों का धर्मांतरण हुआ। तो चलिए बताते हैं। 7 जनवरी 2020 से 12 मई 2021 के बीच 33 लोगों का धर्मांतरण हुआ, जिसमें 18 महिलाएं और 15 पुरुष ने धर्मांतरण किया। सर्वाधिक दिल्ली से 14 लोगों का धर्मांतरण हुआ। उत्तर प्रदेश में 9 लोगों के धर्मांतरण की खबर सामने आई। बिहार से 3 और मध्य प्रदेश से 2 लोगों का धर्मांतरण हुआ। गुजरात, महाराष्ट्र, असम, झारखंड, केरल से एक-एक युवक का धर्मांतरण हुआ। जिन 33 लोगों के धर्मांतरण का चौंकाने वाला ब्यौरा सामने आया, उसमें सिर्फ एक ही व्यक्ति, जो यूपी के बुलंदशहर के खुर्जा का रहने वाला है, सबसे कम पढ़ा लिखा था, जिसने हाल ही में 8 जून को 28 साल की उम्र में धर्मांतरण किया। जिन 33 लोगों के धर्मांतरण का अब तक ब्यौरा सामने आया, उसमें ज्यादातर लोग बहुत पढ़े लिखे हैं। धर्म बदलने वालों में सरकारी नौकरी करने वाले, इंजीनियर, बीटेक तक की पढ़ाई कर चुके शिक्षक, एमबीए पास कर नौकरी कर रहे युवक और सॉफ्टवेयर इंजीनियर तक शामिल हैं। सभी ने इस्लामिक दावा सेंटर के निर्धारित धर्मांतरण के फॉर्म के साथ एक एफिडेविट भी लगा कर दिया है, जिसमें वो लिखित तौर पर कह रहे हैं कि वो बिना किसी लालच भय के अपना मूल धर्म छोड़कर इस्लाम स्वीकार करते हैं। काजी मुफ्ती जहांगीर कासमी के द्वारा इस्लामिक दावा सेंटर में करवाया गया आखिरी धर्मांतरण 12 जून 2021 को हुआ था, जिसके 7 दिनों बाद ही यूपी एटीएस ने जहांगीर कासमी को गिरफ्तार कर लिया। वहीं दूसरी तरफ यूपी एटीएस ने दोनों ही आरोपियों को रिमांड पर लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। पहले दिन हुई पूछताछ में धर्मांतरण में शामिल अन्य संस्थाओं के कनेक्शन, इन संस्थाओं का इस्लामिक दावा सेंटर से कनेक्शन, उमर गौतम और जहांगीर कासमी इन संस्थाओं से कैसे जुड़े, इस जैसे ही तीखे सवाल किए गए। पहले दिन की पूछताछ के बाद माना जा रहा है कि यूपी एटीएस अपनी इस पूछताछ में मनी ट्रेल को समझने के लिए इनकम टैक्स के अधिकारियों की भी मदद ले सकती है। पूछताछ में एटीएस के ही कुछ जानकार अफसर विदेशी फंडिंग पर अलग से पूछताछ करेंगे। दोनों ही आरोपियों से पूछताछ के लिए एटीएस ने 4 टीमें बनाई हैं।
गद्दार मौलानाओं ने 7 जनवरी 2020 से लेकर 12 मई 2021 तक 33 लोगों का धर्मांतरण करवाया है, जिसमें सबसे ज्यादा लोग दिल्ली और यूपी से हैं। वहीं अब इन मौलानाओं से पूछताछ के लिए एटीएस ने 4 टीमें बना दी हैं, जो इनके नेटवर्क, विदेशी फंडिंग और आईएसआई कनेक्शन की जांच करेगी। तो फिलहाल मेरे साथ इतना ही। देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
2 साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं। अब है आपकी बारी। उत्तर प्रदेश में नए आंदोलन की तैयारी। आपका कैपिटल टीवी अब और स्पेशल और फ्रेश। Capital TV.